हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, आज के दिन का आखिरी वीडियो है एंड इस वीडियो की भी शुरुआत करने से पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, आज के दिन भी बहुत सारे वीडियोस आ चुके हैं। सारे वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, ज़रूर उनको स्टडी कर लेना। एंड कल सुबह साढ़े दस बजे STOCK MARKETCLASSES इस चैनल के ऊपर भी आ जाना। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके रख लेना, लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सर दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड आप सभी लोगों को पता है दोस्तों, इंडिया की जो फिलहाल की जो हालत है कोविड के वजह से, राइट, वो तो डैमेज होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड इसका जो इम्पैक्ट है, राइट, वो इकोनॉमी के ओर अभी हम लोगों को ज़रूर देखने को यहाँ पे मिलेगा, बट जो मेजर इम्पैक्ट जो रहता है ना, वो लॉन्ग लास्टिंग हम लोग को देखने को भी यहाँ पे मिलेगा। मतलब देखिए, कोई भी नेगेटिव असर होता है ना, वो इमीडिएटली देखने को नहीं मिलता है। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे तब जाके इकोनॉमी के और इसका जो मतलब बड़ा इम्पैक्ट जो हम लोग बोलते हैं ना, वो हम लोगों को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो इतना ही मैं कहना चाहूँगा कि इससे रिलेटेड बहुत ज़्यादा चर्चा अभी हम लोग को होते हुए देखने को मिल रही है। मतलब अगर आप लोग यहाँ पे देखोगे कि कल के दिन भी, यस दोस्तों, यूएन एक्सपर्ट ने भी ये बातें बोली है कि इंडिया आके जाके इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा स्ट्रगल फेस करने वाली, हर किसी को ये पता है क्योंकि कोविड के चलते पूरा फोकस ही वहाँ पे है, बहुत जगह पे लॉकडाउन देखने को मिल रहा है, तो इकोनॉमी हैम्पर्ड यहाँ पे होने ही वाली है, उसके ऊपर एडवर्स इंपैक्ट होने ही वाला है। सो, अगर इकोनॉमी को रिकवर करना है इंडिया की अगर मैं बात करूँ, सो यूएन एक्सपर्ट ने भी, यस दोस्तों मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, यूएन एक्सपर्ट ने भी, मतलब इससे पहले भी कुछ एक्सपर्ट्स है, उन्होंने यहाँ पे सरकार को कुछ सजेशन दिया है कि अगर इकोनॉमी को जल्द से जल्द रिकवरी के मोड में लेके आना है, वी शेप रिकवरी होती है, यू शेप रिकवरी होती है, अगर उसमें लेके आना है, so India need to have और India will to have invest heavily in infra. Yes दोस्तों, इंफ्रा सेक्टर में अगर ज़्यादा पैसा लगाया जाता है तो यहाँ पे शायद से इंडियन इकोनॉमी में हम लोग को तेज़ी से रिकवरी होते हुए यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं। एंड इसके पीछे कुछ लॉजिक भी है, जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि अगर मैं पूरा आर्टिकल पढ़ते रहूँगा तो वीडियो 20-30 मिनट का भी हो सकता है, बट शॉर्ट फॉर्म में मैं आपको बताना चाहूँगा। देखिए, इंफ्रा में अगर ज़्यादा पैसा लग जाता है तो आप सभी लोगों को पता है ग्राउंड लेवल से सारी चीज़ें हम लोग को यहाँ पे एक्टिवेट होते हुए देखने को मिलेगी। ग्राउंड लेवल मतलब आपको पता है कि इंफ्रा में काम करने मतलब लेबरिंग से रिलेटेड ही शुरुआत हो जाती है एंड वो बहुत ही ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट पिलर है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। उसी के साथ साथ इंफ्रा की अगर मैं बात करता हूँ, राइट, इंफ्रा में सारी चीज़ें आती है, डैम्स आ जाते हैं, रोड्स आ जाती है, सड़कें आ जाती हैं, उसी के साथ साथ प्रॉपर्टीज़ जो कंस्ट्रक्शन की जितनी भी चीज़ें वो सारी की सारी इंफ्रा में आ जाती है, राइट। तो अगर वहाँ पे ज़्यादा फोकस किया जाएगा तो बहुत सारे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी वहाँ पे आ जाएंगे एंड इकोनॉमी में भी अच्छी खासी रिकवरी यहाँ पे आ सकती है। अभी अगर मैं बात करूँ, देखिए इंफ्रा, अगर इंफ्रा से रिलेटेड जब बात होती है ना, देखा जाए तो बहुत बुरी हालत है इंडिया में, प्री कोविड लेवल की भी अगर हम लोग बात करें, बट अगर हम पोस्ट कोविड की बात करें तो इंफ्रा की ओर और भी ज़्यादा यहाँ पे फोकस देना चाहिए। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ सो यहाँ पे बहुत सारे सेक्टर इसके चलते यहाँ पे हम लोग को अच्छे खासे लेवल पे भागते हुए देखने को भी मिल सकते हैं। मतलब चलो मैं अभी आपको दिखाना चाहूँगा, देखिए कुछ Stocks ऐसे जो कि डायरेक्टली इंफ्रा से रिलेटेड काम करते हैं। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, अभी अभी हम लोगों ने देखा था कौन सा स्टॉक, ग्रीनवेल नॉर्टन लिमिटेड। आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, मैंने वीडियो भी बनाया था, आपको बताया था इनके नंबर्स शानदार आ चुके हैं। मैं कोई रिकमेंडेशन देता नहीं, ये फाइनल डिसीजन आपका रहेगा, अगर आप चाहो तो वहाँ पे जा सकते हो। बट ये कंपनी आप लोग खुद देख सकते हो, पाँच दिन पहले भी ये वीडियो था, लगभग अठारह परसेंट यहाँ पे भाग चुके हैं। अच्छे नंबर रहेंगे तो डेफिनेटली भागेगी, आप देख सकते हो कंपनी पुराने लेवल से काम कर रही है एंड अच्छा तेज़ी भी यहाँ पे दिखा रही है। बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया था कि वो उन कंपनी में काम भी करते थे, राइट। सो ग्रीनवेल की अगर हम लोग बात करें, ये भी इंफ्रा से रिलेटेड ये कंपनी है, बहुत अच्छा खासा यहाँ पे कारोबार कर रही है। इसके ऊपर अगर आप चाहो तो यहाँ पे फोकस रख सकते हो। उसी के साथ साथ इंफ्रा की अगर मैं बात करूँ तो अभी अभी हम लोगों ने रिजल्ट भी देखे थे, जिन कंपनी के नंबर अच्छे उनको आप लोग फोकस में रख सकते हो, रडार के ऊपर रख सकते हो। लार्सन एंड टुब्रो भी है, कमाल के नंबर्स दिखा चुके हैं, कंसोलिडेटेड भी हो, स्टैंड अलोन हो, बहुत ही शानदार यहाँ पे नंबर्स है, राइट। सो ऐसी कंपनी की ओर आप लोग फोकस रख सकते हो। सो इंफ्रा से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें, ये कंपनी तो डायरेक्टली काम करती है, बट अगर आप लोगों को पता है अभी इंफ्रा अगर मैं बात करूँ तो कोई भी चीज़ को बिल्ड करना है तो आप लोगों को पता है यहाँ पे स्टील लगेगा, राइट, मेटल लगेगा, सीमेंट लगेगा, राइट, ये सारी चीज़ें आ जाती है। इसीलिए हम मैंने जैसे आपको कहा कि इंफ्रा की अगर हम लोग बात करें तो इसमें सारे सेक्टर कवर होना शुरू हो जाते हैं ऑटोमेटिकली। इंफ्रास्ट्रक्चर तो आ ही जाता है, बट जैसे मैंने कहा कि स्टील मेटल की बात होती है तो एक स्टॉक मेरे आंखों के सामने सबसे पहले आ जाता है, वो है टाटा स्टील। टाटा स्टील जैसे मैंने आपको बताया कि निफ्टी फिफ्टी हम लोगों ने बहुत ही पुराने समय से भी इसको यहाँ पे देखा है। एंड सबसे मेन अगर कोई बात है तो वो एक कंपनी के क्वार्टर फोर के नंबर्स भी आउटस्टैंडिंग थे। आप मेरा खुद का वीडियो देख सकते हो, मैंने बताया था आप लोगों को कि टाटा स्टील के नंबर बहुत ही शानदार यहाँ पे आ चुके हैं। एंड उसी का नतीजा अगर आप लोग देखना चाहते हो तो पाँच दिन का चार्ट पैटर्न आप लोग यहाँ पे देख सकते हो या फिर एक महीने का चार्ट पैटर्न देख सकते हो। अच्छी खासी तेज़ी भी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है। So definitely ups and downs तो यहाँ पे चलते रहेंगे, बट इतना मैं कहना चाहूँगा कि टाटा स्टील भी इसके चलते ज़बरदस्त फोकस में यहाँ पे रह सकता है, क्योंकि शायद से सरकार यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर की ओर शायद से बहुत ज़्यादा फोकस कर सकती है। बहुत सारे एक्सपर्ट ने ये बातें यहाँ पे बोली है एंड अभी प्लस यूएन ने भी ये सारी बातें बोली है। एंड ऑब्वियसली रिकवरी से रिलेटेड चर्चा होगी होगी, तो इसके चलते इंफ्रास्ट्रक्चर की ओर ज़्यादा यहाँ पे पैसा लगाया सरकार की ओर से जा सकता है। सो ग्रीनवेल नॉर्टन हो गया, एल एन टी हो गया, टाटा स्टील अगर आप चाहो तो स्टील सेक्टर में इसके ऊपर आप फोकस रख सकते हो। मेटल सेक्टर की अगर मैं बात करूँ, राइट, और भी कंपनीज है, आप चाहो तो वहाँ पे भी जा सकते हो। एंड अगर और एक कोई कंपनी है दोस्तों तो वही सीमेंट से रिलेटेड, जैसे मैंने कहा सीमेंट इंडस्ट्री बहुत बड़ी है, श्री सीमेंट है, एसीसी सीमेंट है, राइट, अल्ट्राटेक सीमेंट है, राइट, इंडिया सीमेंट है, डालमिया भारत है, जितने ढूंढोगे उतने कंपनी आपको सीमेंट के भी मिल जाएंगे। बट निफ्टी फिफ्टी की अगर मैं बात करूँ, श्री सीमेंट तो है वो बहुत ही महंगा है, बट अल्ट्राटेक सीमेंट ये एक ऐसी कंपनी है जो कि अच्छा परफॉर्मेंस यहाँ पे दे सकती है। स्लो चलती है कंपैरेटिवली, जितने भी अभी तक हम लोगों ने कंपनीज देखी है ये कंपैरेटिवली स्लो चलते हैं, बट यस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना है तो सीमेंट तो चाहिए, राइट। सो इसके ऊपर भी आप लोग यहाँ पे फोकस रख सकते हो। 6300 पे ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। 5 दिन या फिर एक महीने का भी चार्ट पैटर्न अगर आप देखोगे, 6 महीने का चार्ट पैटर्न, सो जितना आप लंबा प्ले करोगे, एक साल का चार्ट पैटर्न, 5 साल का चार्ट पैटर्न, उतना ही अच्छा परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो अगर आप चाहो सीमेंट इंडस्ट्री में तो अल्ट्राटेक सीमेंट के और भी आप लोग चाहो तो फोकस रख सकते हो। सो ये कहानी दोस्तों यहाँ यही तक सीमित नहीं है। ये जो चेन है इंफ्रा, इंफ्रा के अगर यहाँ पे फोकस किया जाता है, सो स्टील, मेटल, उसी के साथ साथ सीमेंट, राइट, इंफ्रा, इनके ऊपर फोकस आएगा। उसी के साथ साथ अगर मैं बात करूँ ऑटो इंडस्ट्री को भी इसका फायदा मिलेगा। अभी ऑटो इंडस्ट्री कौन सी है? Heavy vehicles, right, heavy vehicles या फिर हम कह सकते हैं कमर्शियल व्हीकल्स बनाने वाली कंपनीज, बड़े-बड़े ट्रक, यस आप सभी लोगों को पता है, बहुत बड़े-बड़े जो इक्विपमेंट वाली जो गाड़ियाँ बनाने वाली कंपनीज है उनको इसका फ़ायदा यहाँ पे पहुँचेगा। सो ज़रूर यहाँ पे हम कह सकते हैं कि सरकार इंफ्रास्ट्रक्चर के और यहाँ पे फोकस किया जा सकता है एंड अगर ऐसा हुआ तो इन सेक्टर को बहुत ज़्यादा फायदा भी यहाँ पे हो सकता है। अभी एक ज़रूर वार्निंग देना चाहूँगा दोस्तों, आपको बताना चाहूँगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर एक ऐसा सेक्टर है, जैसे मैंने कहा कि प्री कोविड लेवल से भी, मतलब जब कोविड नहीं भी था तब से वो स्ट्रगल यहाँ पे कर रहा है एंड अभी की हालत तो बहुत ही ज़्यादा खराब है, बट सरकार अपनी ओर से यहाँ पे कोशिश कर रही है। सो ये भी पॉइंट आप लोगों ने ज़रूर नोट करके रखना चाहिए कि अगर आप इनमें जाते भी हो, इंफ्रा से रिलेटेड कोई भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली लिंक वाली जो भी कंपनीज रहेगी, सो मेक श्योर वो फंडामेंटली स्ट्रांग हो एंड अपनी सेक्टर की लीडर हो, राइट। अगर आप इधर उधर कोई भी कंपनी को उठा लोगे स्टील के चक्कर में, सस्ता है करके 40-50 वाला, तो बहुत ज़्यादा मुश्किलें भी आप लोगों को यहाँ पे फेस करनी पड़ सकती है। बट इतना मैं कह सकता हूँ कि इंफ्रास्ट्रक्चर की ओर सरकार बहुत ज़्यादा पैसा भी यहाँ पे लगा सकती है। यूएन एक्सपर्ट ने भी ये सारी बातें यहाँ पे बोल दी है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो एंड अपडेट अच्छा लगा होगा, तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।